तो जी हाँ मेरे प्यारे फ्री फायर लवर्स और मेरे छात्र छात्राओं, आपका एक बार फिर से स्वागत है आज के एक और ज़बरदस्त और धमाकेदार वीडियो पर। यहाँ पर मैं आपका त्रैमासिक परीक्षा 2022 का कक्षा 10वीं विषय आपका सामाजिक विज्ञान का आपका पेपर लेके आ चुका हूँ। यदि आपने ये पूरा पेपर कर लिया तो यकीन मानिए आप यहाँ पे सामाजिक विज्ञान के पेपर में 75 में आउट ऑफ 75 नंबर लेके आएंगे। बिल्कुल वीडियो आपको स्किप नहीं करना है, पूरे वीडियो आपको लास्ट तक देखना है और यहाँ पे एक एक क्वेश्चन आपको रट लेने हैं। त्रैमासिक के पेपर में आप यहाँ पे गर्दा मचा देंगे। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जो भी छात्र पहली बार विजिट कर रहा है वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए। देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस दिया है, ठीक है। तो इंस्ट्रक्शन पढ़ना है आपको, सभी प्रश्न करना आपका अनिवार्य है, कोई दिक्कत नहीं, आप करेंगे ही, है ना। आप यदि टॉपर बनना चाहते हैं तो आप हर एक क्वेश्चन को करेंगे तभी आप क्या कर पाएंगे, 10th में आप टॉपर बन पाएंगे। जैसा कि आपने 9th में टॉपर बना है, यहाँ पे 10th में भी आप धमाल मचाओगे। देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे क्वेश्चन 1 से लेकर आपका 5 तक का वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन है, 32 अंक के, और इसके बाद 6 से 23 तक के आपके इसमें आंतरिक विकल्प दिए गए, मतलब आपका अथवा सहित है, ठीक है। चलिए इंस्ट्रक्शन पढ़ लीजिएगा। इसके बाद आपका यहाँ पे आता है, देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पे आप इसे पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं। और इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे सही विकल्प आता है, ठीक है। तो सही विकल्प आपको कैसे करने हैं, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। आपको यहाँ पे देखिए 6 क्वेश्चन आपके दिए गए हैं, 6 क्वेश्चन आपके एक एक नंबर के, यानी कि आपके 6 नंबर के। पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे देखिए आपका आपका क्वेश्चन पहला क्या है, सही विकल्प चुनकर लिखना है आपको। पहला क्वेश्चन, ज्वारी ऊर्जा निम्नलिखित में से किस प्रकार का संसाधन है? क्या आपका यहाँ पे पुनः पूर्ति योग्य है, या फिर आपका यहाँ पे अजैव है, या फिर आपका मानवकृत है, या फिर आपका यहाँ पे अचक्रीय है, ठीक है। तो आपको बताना पड़ेगा भाई आपका आंसर क्या होगा। तो देखिए आपका यहाँ पे पहले का आंसर आपका जो हो जाएगा, आपका ज्वारी ऊर्जा कैसा होता है, पुनः पूर्ति योग कहलाता है। कैसा कहलाता है आपका यहाँ पे का नंबर आपका राइट होगा। बिल्कुल आपको जो यहाँ पे कुछ यूट्यूबर्स आपके आंसर यहाँ पे अचक्रीय बताएंगे या फिर मानवकृत बताएंगे, आपको उन पर भरोसा नहीं करना है। आपको जो मैं बता रहा हूँ वो one in hundred and one percent आपका यहाँ पे रियल है, आपको यहाँ पे इस पर भरोसा करना है। तो पहला देखिए ज्वारी ऊर्जा कहाँ आता है, यह आता है समुद्रों में। तो समुद्रों में क्या होता है, बार बार आती रहती है, एक बार आता है फिर नीचे जाता है, ज्वार और भाटा, ज्वार और भाटा, यानी पुनः पूर्ति योग आपका होता है। इसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किस प्रांत में सीढ़ीदार आपका सोपानी खेती पाई जाती है? तो आपको यहाँ पे सिंपल तरीके से आंसर करना है, कुछ मत करिएगा, ठीक है। देखिए पंजाब में तो होता नहीं है, ठीक है, हरियाणा में भी नहीं होगा क्योंकि यहाँ पहाड़ नहीं पाए जाते हैं। पाए जाते हैं कहाँ पे आपका उत्तरांचल में, यानी कि आपका उत्तराखंड में यहाँ पे पहाड़ी नुमा आपके क्या पाए जाते हैं, पहाड़ होते हैं, उन्हीं में आपका सीढ़ीदार आपका खेती होती है। कहाँ होती है, हमेशा पहाड़ों पर होती है। असम में चल जाइए, ईस्ट आपके राज्यों में, या फिर आप चीन में चल जाइए, ऐसे हर एक देशों में यहाँ पे जो पहाड़ में स्थित होते हैं उनमें आपका यहाँ पे सीढ़ीदार या सोपानी खेती का पाई जाती है, ठीक है। चलिए इसके बाद आता है क्वेश्चन आपका यहाँ पे देखिए आपका तीसरा, इनमें से निम्न में से किस राज्य में काली मृदा पाई जाती है, ठीक है। तो बहुत सारे यूट्यूबर आपके यहाँ पे इसका आंसर क्या दिए गए हैं, आपका यहाँ पे आपको दे दिए गए हैं राजस्थान, लेकिन आपका ये गलत है क्योंकि राजस्थान में काली मिट्टी नहीं पाई जाती है, मध्य प्रदेश में होता है, गुजरात में होता है, महाराष्ट्र में होता है, ठीक है, और कर्नाटक में। तो देखिए आपका ऑप्शन क्या है इसमें, आपका ऑप्शन एक ही है आपका यहाँ पे महाराष्ट्र का है, तो आपका राइट आंसर आपका महाराष्ट्र होगा। और गुजरात होता तो आपका आंसर गुजरात भी होता, और यदि आपका मध्य प्रदेश होता तो मध्य प्रदेश में आपका यहाँ पे मालवा क्षेत्र में काली मिट्टी पाई जाती है, और कर्नाटक में भी आपका यहाँ पे कोलार क्षेत्र में काली मिट्टी पाई जाती है, ठीक है। चलिए अब यदि वीडियो पसंद आ रही है, वीडियो को दिल से लाइक कर दो यार, क्योंकि आपको मैं यहाँ पे टॉपर्स बना दूंगा, बस आप यहाँ पे लास्ट तक बने रहिए। देखिए चौथा क्वेश्चन क्या लिखा है, सार्वजनिक क्षेत्रों में किस आधार पर विभाजित किया गया है, तो पहला आपका रोजगार की शर्त हो गया, या फिर आपका उद्यमों का स्वामित्व, श्रमिकों की संख्या और आय। बहुत सारे यूट्यूबर इतना सारा गलत बताए हैं, इतना सारा आपका यहाँ पे आंसर आपको गलत बताएंगे, लेकिन हम आपको बता दें ये आपका जब वीडियो बनेगा इसके बाद बहुत सारे यूट्यूबर और बनाएंगे, लेकिन आपको इसमें राइट आंसर आपका यहाँ पे होगा उद्यमों का आपका स्वामित्व, ठीक है। यहाँ पे आय आपका आंसर नहीं होगा, ना तो आपको श्रमिकों की संख्या होगा, ना फिर आपका रोजगार की आपका शर्त होगा। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन आता है आपका पांचवा। पांचवा क्वेश्चन दिया गया आपको इसमें, भारतीय सिंह का प्राकृतिक आवास क्षेत्र क्या है, ठीक है, आरक्षित क्षेत्र क्या आपका गुजरात का गिर क्षेत्र है या फिर आपका असम का कांजीरंगा। तो आपका यहाँ पे असम के कांजीरंगा जो आपका यहाँ पे है ये आपका आंसर नहीं होगा। देखिए असम के कांजीरंगा में आपके यहाँ पे गेंडे पाए जाते हैं, और नीलगिरी में क्या पाए जाते हैं आपके यहाँ पे आपका साइलेंट वैली स्थित है, और पंजाब का सुंदरबन आपका जो है यहाँ पे पाए जाते हैं आपका एशियाई बाघ, ठीक है। आपका यहाँ पे क्या है बंगाल टाइगर, आपने नाम सुना है ना, तो बाघ आपके यहाँ पाए जाते हैं। और आपका जो राइट आंसर होगा यहाँ पे गुजरात का गिर क्षेत्र होगा, यही आपका यहाँ पे सिंह यानी आपके शेर पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए एशियाई शेर। अब इसके बाद देखिए क्वेश्चन, भारत में शक्तियों का बंटवारा किया गया क्या संविधान के द्वारा किया गया है, या फिर आपका न्यायालय के द्वारा, या फिर आपका यहाँ पे शासन द्वारा, या फिर आपका उपरोक्त सभी के द्वारा। तो आप देखिए हमेशा शक्तियों का बंटवारा हमेशा आप संविधान के माध्यम से ही कर सकते हैं। संविधान में पूरा आपका यहाँ पे लिखित संविधान है, विश्व का सबसे बड़ा हमारा लिखित संविधान है, और उसी से आपके सारे निर्णय होते हैं। चलिए यदि आपको कुछ बदलना चाहते हैं तो पहले क्या करते हैं, आप संविधान में संशोधन करते हैं, तो आपको याद रखना है। इसके बाद आपका आता है यहाँ पे क्वेश्चन नंबर आपका दूसरा, ठीक है, आपका रिक्त स्थानों की पूर्ति करना आता है। तो देखिए आपको यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दो में आपको पहला लिखा है सेवा क्षेत्र में रोजगार में उत्पादन के समान अनुपात में वृद्धि डैश डैश, है ना, तो आपको आंसर यहाँ पे कर देना आपका नहीं हुई है, ठीक है। आपका सेवा क्षेत्र में रोजगार में उत्पादन के समान अनुपात में वृद्धि नहीं हुई है। इसके बाद देखिए सेकंड क्या लिखा है, डैश डैश क्षेत्र के श्रमिक वस्तुओं का उत्पादन नहीं करते, तो आपको यहाँ पे कौन से क्षेत्र में श्रमिक वस्तुओं का उत्पादन नहीं करते, आपका तृतीयक। सीधी सी बात है भाई, कच्चा माल आपका प्राथमिक में होता है और इसके बाद ले जाना हुई आपका द्वितीयक में, और तृतीयक आपका यहाँ पे होता है ये सीधे आपका कारखानों में बनते हैं, ठीक है। कोई आपका सामान हो गया लास्ट में, जैसे आप कपास ने क्या किया, कपास की फसल लगाए तो आपका प्राथमिक उत्पादन कहला गया, ठीक है, किसान वहाँ से किए और इसके बाद उसकी कताई बुनाई करे आपका द्वितीयक, और तीसरा आपका जो कपड़े बनते हैं, ठीक है, कपड़े जो बनते हैं ये आपका तृतीयक होता है, इसमें श्रमिकों का यहाँ पे क्या है, उत्पादन नहीं होता है, ठीक है। इसके बाद देखिए तीसरा पॉइंट, शोर नापने की इकाई क्या होती है, तो शोर नापने की इकाई आपका यहाँ पे डेसिबल होता है। और वीडियो को लाइक कर दीजिए फटाफट। और चलिए इसके बाद चलते हैं क्वेश्चन आपका यहाँ पे चौथा में। तो चौथे क्वेश्चन में देखेंगे तो आपको यहाँ पे लिखा है श्रीलंका में भाषा बहुसंख्यक है, आपका क्या होगा, तो श्रीलंका की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा वहाँ रहते हैं आपका सिंहली, ठीक है। और इसके बाद पांचवा, नेपोलियन बोनापार्ट डैश डैश के युद्ध में पराजित हुआ, तो आपको यहाँ पे उल्म नहीं करना है, आपको यहाँ पे सिंपल तरीके से आंसर करना है आपका वाटरलू। क्या करना है, वाटरलू के युद्ध में इनका पराजय, पराजय हुआ था 1815 में, वाटरलू युद्ध में इनका आपको यहाँ पे लिखना है वाटरलू के युद्ध में पराजित हुआ, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिए क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है, भारत में साक्षरता दर का प्रतिशत सबसे अधिक कहाँ है, तो सिंपल सी बात है केरल में आपका सबसे ज़्यादा साक्षर राज्य आपका केरल है, आपको आंसर यहाँ पे केरल करना है। इसके बाद आपका आता है यहाँ पे एक वाक्य में आपको उत्तर लिखना है, तो मैं आपको इसका लिखित आंसर कॉपी पर दिखाऊंगा। बस आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना है, आपको अभी जो है यहाँ पे पहले क्वेश्चन को आंसर सुनिए, इसके बाद हम आपको दिखा देंगे लिखित, ठीक है। तो पहला लिखा है सत्रह सौ नवासी की क्रांति के समय फ्रांस का राजा कौन था, तो आपको आंसर आपको यहाँ पे लुई आपका सोलहवा करना है, क्या कहना है, लुई सोलहवा हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद दूसरा, चौरा चौरा चौरी चौरा हत्याकांड कब हुआ था, तो आपका ये गोरखपुर में होता चौरा चौरी हत्याकांड। आपका इसमें सिंपल तरीके से आंसर करना है, 9 जनवरी आपका 1922 हो जाएगा आंसर, क्या हो जाएगा, 9 जनवरी 1922 आपका इसमें राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, आपका यहाँ पे क्वेश्चन आता है भारत में कौन सी शासन प्रणाली है, आपका यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन, तो आपको इसमें संसदीय शासन प्रणाली, ठीक है, संसदीय आपको लिखना है और इसके बाद आपका ये शासन प्रणाली आपको लिख देना है। इसके बाद देखिए चौथा, पर्यावरण में अवांछनीय घटकों का शामिल होना क्या कहलाता है, तो पर्यावरण का आपका अवांछनीय घटकों का शामिल होना आपका कहलाता है पर्यावरण प्रदूषण, ठीक है। तो आपको लिख देना है यहाँ पे पर्यावरण और इसके बाद आपका प्रदूषण, ठीक है, समझ में आया। चलिए इसके बाद ऐसे वन जो ऋतु विशेष में पत्ते गिरा देते हैं उसे कहते हैं, क्या कहते हैं आपका पतझड़ या फिर पतझड़ आपका वृक्ष कहते हैं, ठीक है, पतझड़ वृक्ष लिख दीजिए, आपके सही आंसर हो जाएंगे। और या फिर आप इसे देखिए यहाँ पे लिखा है देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा, ठीक है, तो देश के बांधों को यहाँ पे किसने भारत का मंदिर कहा, आपको आंसर सिंपल तरीके से पंडित जवाहरलाल नेहरू कर लेना है, पंडित जवाहरलाल नेहरू कर देना है, ठीक है। चलिए कर लीजिए। अब इसके बाद देखिए नेक्स्ट आपका यहाँ पे लिखा है अर्थव्यवस्था को कितने भागों में आपका क्षेत्रों में बांटा गया है, तो आपको सिंपल तरीके से आपको यहाँ पे तीन क्षेत्र लिखना है। क्या लिखना है आपका, तीन क्षेत्र कौन कौन सा, आपका यहाँ पे हो जाएगा प्राथमिक, और इसके बाद आपका द्वितीयक, और द्वितीयक के बाद आपका यहाँ पे तृतीयक, ठीक है। चलिए आप यहाँ पे तीनों लिख लीजिए। इसके बाद आपके आते हैं, अब इनके आंसर मैं आपको यहाँ पे लिखित दिखा दे रहा हूँ, आपका यहाँ पे दिख रहा होगा, आप इसे अच्छे से कर लीजिए। सारे के सारे आंसर हैं, ठीक है, सब के सब आंसर आपके यहाँ पे दिए गए हैं। अब इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे आता है सही जोड़ी, तो सही जोड़ी आपका क्वेश्चन आता है, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बस आप ध्यान से देखते जाइए, आपके आंसर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। देखिए आपको यहाँ ध्यान से देखना है, पहला लिखा है समान अधिकारों और अवसरों के मामले में महिला और पुरुष, लिखा है ना यहाँ पे, महिला और पुरुष के बराबरी मानने वाला व्यक्ति क्या कहलाता है, तो आपको यहाँ पे सिंपल तरीके से आपको कहलाता है आपका यहाँ पे नारीवाद। क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे, आपको नारीवाद लगाना है। इसके बाद देखिए धर्म के आधार पर समुदाय को आधार मानने वाला व्यक्ति कहलाता है, क्या कहलाता है आपका यहाँ पे, आपका समुदाय के आधार पर मानेगा। तो आपको यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा है ना, धर्म को समुदाय के आधार पर मानने वाला व्यक्ति आपका क्या कहलाता है, तो आपको यहाँ पे सांप्रदायिक करना है। आपको यहाँ पे आपको सेकेंड वाला में आपको ऑप्शन पहले में करना है। और इसके बाद देखिए आपको मैं एक बार और फिर से दिखाता हूँ, पहला आपका यहाँ पे हो जाएगा, आपका सिंपल तरीके से आपको यहाँ पे इस वाले मिलाना है, और इसके बाद आपको दूसरा का आंसर आपको यहाँ पे सांप्रदायिक में, और इसके बाद जाति के आधार पर। तो यहाँ पर देखिए आपका जाति के आधार की बात कर रहा है, तो जाति के आधार पर आपका यहाँ पे मानने वाला आप कहलाएगा जातिवाद कहलाएगा, सीधी सी बात है। और आपका यहाँ पे ये वाला तो आपका यहाँ पे ये नारीवाद था, इसका आपका यहाँ पे सांप्रदायिक हुआ था। और इसके बाद चौथा, व्यक्तियों के बीच धार्मिक मान्यताओं के आधार पर एक दूसरे के साथ भेदभाव नहीं करने वाला व्यक्ति आपका यहाँ पे क्या कहलाता है, आपका धर्म निरपेक्ष कहलाता है। और असिंचित भूमि कहलाता है, क्या कहलाता है, लास्ट वाला देखिए असिंचित भूमि आपका यहाँ पे हो जाएगा सिंपल तरीके से सरकार द्वारा नहरों का निर्माण और फसलों का कम मूल्य क्या होता है। देखिए फसल, देखिए असिंचित भूमि मतलब जब आपका भूमि सींच, सींचने लायक नहीं होगा तो वहाँ पे नहरों का निर्माण करवाती है सरकार। इसके बाद फसलों का कम मूल्य क्या होगा, तो फसलों का कम मूल्य आपका यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे सहकारी विपणन समिति और इसके बाद कर्ज भार, ठीक है, कर्ज भार आपका कम ब्याज के ब्याज पर बैंकों द्वारा आपका साख उपलब्ध करवाना। तो आपको यहाँ पे इस प्रकार से आपको आंसर करना है। इसके बाद क्वेश्चन आता है आपका यहाँ पे पांचवा, सत्य और असत्य वाले क्वेश्चन। देखिए आपको पहले क्या करना है, आपके छः नंबर क्वेश्चन है, पहला आपका लिखा गया है, इसमें क्या लिखा गया है आपका लिखा है इसमें लोकतंत्र हमेशा सामाजिक विभाजन के आधार पर समाज का विघटन करता है। तो आपको यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे समाज के आधार पर नहीं करता है, आपको सिंपल तरीके से बता देते हैं, ठीक है। आपको यहाँ पे यहाँ पे आपका हो जाएगा जनता के आधार पर। तो आपको यहाँ पे आंसर आपको इसको असत्य कर देना है, ठीक है। आपका ये असत्य का चिन्ह लगा है, मतलब आपका गुणे का चिन्ह। इसके बाद देखिए जीडीपी के मदों में 2003 में तृतीयक क्षेत्रों की हिस्सेदारी 50% से 60% आपका यहाँ पे बीच है, क्या आपका सत्य है? तो आपको बताना है भाई साहब आपका, जी हाँ आपका यहाँ पे बिल्कुल आपका यहाँ पे सत्य हो जाएगा, ठीक है। चलिए सेकंड आप यहाँ पे देखिए, पहला आप क्या करेंगे इसमें, पहले वाले में आप यहाँ पे असत्य करेंगे और असत्य के बाद दूसरे वाले में आपको यहाँ पे आपको सत्य करना है और सत्य के बाद तीसरे देखिए स्वराज पार्टी का गठन लाला लाजपत राय ने किया था क्या आपका यहाँ पे, तो बिल्कुल आपके यहाँ पे स्वराज पार्टी गठन आपका लाला लाजपत आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका सिंपल तरीके से आपका यहाँ पे ये सत्य नहीं होगा, ठीक है। स्वराज पार्टी का जो आपको यहाँ पे गठन है आप लाला लाजपत राय ने नहीं किया था, इसलिए आपको यहाँ पे असत्य कर देना है। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन चौथा, पूर्ण स्वराज की मांग उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में हुआ, तो ये भी आपका सत्य है, ठीक है। रावी नदी किनारे आपका यहाँ पे 30 जनवरी को हुआ था, 30 जनवरी उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था। चलिए इसके बाद देखिए आपका यहाँ पे पांचवा क्वेश्चन, कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में क्या महात्मा गांधी ने की थी, तो ये भी आपका क्या है, आपका असत्य है, क्योंकि महात्मा गांधी ने नहीं की थी। इसके बाद देखिए आपका नेक्स्ट क्या लिखा है, बिना किसी पारिश्रमिक के किसी काम को करवाना क्या बेगार कहलाता है, तो आपका यहाँ पे सत्य हो जाएगा। तो सिंपल तरीके से आपका क्या है, पहले वाले का आपका यहाँ पे असत्य था, दूसरे का आपका यहाँ पे क्या था सत्य, आपका यहाँ पे सत्य था, तीसरे का आपका यहाँ पे असत्य था और चौथे का आपका यहाँ पे सत्य हो जाएगा और इसके बाद पांचवे का आपका यहाँ पे असत्य, छठे का आपका यहाँ पे सत्य हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब इसके बाद आता है क्वेश्चन छः, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या आता है आपका यहाँ पे, कल्पना दर्श या फिर आपका यूटोपिया से आप क्या तत्पर है, आपको इसका आंसर करना है। तो आप सिंपल तरीके से आपको यहाँ पे आपको इसका आंसर आपको यहाँ पे स्क्रीन पर दिया जा रहा है, ध्यान से करिएगा कल्पना दर्श आपका यूटोपिया के बारे में। और इसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है आपका, देखिए तो देखिए आपको हम यहाँ पे आपका कल्पना दर्श यूटोपिया के बारे में आपको इसका आंसर हम दे रहे हैं, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और इसके बाद आप इसका खुद से करने का प्रयास करिए और अगले वीडियो पर हम आपको अथवा सहित आंसर दे देंगे, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर सातवां देखिए, बाल्कन क्षेत्रों के अंतर्गत आने वाले दो प्रमुख आपको राज्यों के नाम बताना है, तो मैं आपको यहाँ पे इसका भी आंसर दे रहा हूँ। साथ में आपको यहाँ पे देखिए आपका अथवा क्वेश्चन दिया गया है, आपका उदारवाद का आपको अर्थ बताना है, तो आपको मैं इसका भी आंसर आपको स्पष्ट तरीके से आपको दे रहे हैं, ठीक है। आप इसे अच्छे से कर लीजिए। और इसके बाद आपका आता है क्वेश्चन नंबर आठवां, बहिष्कार का क्या अर्थ है, आपको अर्थ स्पष्ट करना है, या फिर आप चाहें तो इसका लिख लीजिए, या फिर चाहो तो आप तो यहाँ पे भारतीयों ने साइमन कमीशन का विरोध क्यों किया, आपको यहाँ पे दो कारण आपको यहाँ पे बताना है, तो आप इसका भी आंसर आप लिख सकते हैं।
और इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे दो दो नंबर वाले क्वेश्चन है ना, इसके बाद क्वेश्चन आपका नवा देखिए, दबाव समूह क्या कहलाता है, आपको यहाँ पे दबाव समूह के बारे में आपको बताना है। और इसके बाद इसके अथवा क्वेश्चन निरंकुशवाद की आपको परिभाषा आपको लिखना है, तो आप इसे अच्छे से करिए। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर दसवां देखिए, सतत आपका पोषणी आपका क्या कहलाता है, देखिए आपको यहाँ पे लिखा है ना सतत पोषणी विकास क्या है, आपको इसका बताना है, आप इसे करिए या फिर आप चाहो तो यहाँ पे आप उसको करो। इसके बाद देखिए क्वेश्चन 11 से लेकर आपके यहाँ पे बारहवां है, ठीक है, क्या लिखा है, प्रति व्यक्ति आय क्या कहलाता है, आपका यहाँ पे ये क्वेश्चन दिया गया है, आप प्रति व्यक्ति आय के बारे में लीजिए या फिर आप यहाँ पे क्या लिखा है आपका यहाँ पे राष्ट्रीय आय के बारे में। तो आपको यहाँ पे देखिए आपको इन सभी क्वेश्चन के आंसर आपको लगातार आपको अगले वीडियो पर, जिसमें आपके लेकर छः से लेकर आपके सीधे आपके लास्ट तक के क्वेश्चन के आंसर आपको रहेंगे। इसके बाद क्वेश्चन बारहवां, प्रच्छन्न या गुप्त बेरोजगारी से क्या समझते हैं, और द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र किसे कहते हैं, आपकी एक इनका आंसर। साथ में आपको यहाँ पे जैव विविधता क्या है और मानव जीवन के लिए किस प्रकार से महत्वपूर्ण क्यों है, और जल दुर्लभता क्या है, इसका आपका प्रमुख कारण। और इसके बाद देखिए आपको यहाँ पे असहयोग आंदोलन और अर्थव्यवस्था पर क्या असर पड़ता है, आपका ये आंसर बताना पड़ेगा, ठीक है, आप इसे लिखिए। जलियांवाला वाला हत्याकांड पर आपका अखबार के लिए रिपोर्ट लिखना है। और इसके बाद क्वेश्चन आपका यहाँ पे देखिए, आपका यहाँ पे टोटल आपके 20 तक के क्वेश्चन आपके यहाँ पे सारे मिल जाते हैं। तो इन सभी क्वेश्चन के आंसर आपको हम आपको नेक्स्ट वीडियो पर प्रोवाइड कराएंगे। और यदि आपको यहाँ पे वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को दिल से लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और यहाँ पे आप यहाँ पे अगले वीडियो पर आप यहाँ पे बिल्कुल गर्दा मचा दीजिए। जय हिंद, जय भारत।
तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो।